जैसे मैं कह रहे थी हेस्टर बायो साइंसेज यह कंपनी आज हमारे फोकस में है 1987 में हेस्टर बायो साइंसेज की शुरुआत हुई यह देश की दिगज अनिमल हेल्थ केर कंपनी है जैसे आप जानते हैं और दूसरी सबसे बड़ी पोल्ट्री वैक्सीन प्रोड्यूसर भी है तीस से ज्यादा देशों में हेस्टर बायो की मौजूदगी है बिलन मेलेंडा गेट्स फाउंडेशन नोवफार्मा सहित कई संगत्रनों के साथ ये जुड़ी हुई है और पार्टनर्शिप करती हैं तो आप समझ सकते हैं बहुत मार्की नेम्स यहाँ पर इनके साथ काम करते हैं कंपनी के मैनेजमेंट से अब हम बातचीत करेंगे किस तरीकी का डिमांड है आउटलोक है कंपनी के CEO and MD राजीव गांधी हमारे सच्छों में जुड़ रहे हैं Mr. Gandhi, good afternoon, बहुत-बहुत स्वागत है पहले तो sir, पहले तो मैं आपसे जो हाली में पेट केर में आपकी जो एंट्री हुई थी उस पर क्या response मिला है किस तरीकी का potential आप देख रहे है क्या है वहाँ पे plans पेट केर इंडिस्ट्री कितनी important होगी कंपनी के लिए यहां से आने वाले समय में पेट केर बिजनिस जो है अभी इंडिया में काफी उसकी growth हो रही है अगर आप worldwide market देखे पेट केर और अगर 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 देखे तो पेट केटेगरी सबसे बड़ी है western world में, यॉरप में और अमरीका में यहां का social structure, economic structure अलग से है इसके लिए आज की तारीक में पेट का growth, मतलब market कम है लेकिन अभी जो हम देख रहे हैं with the middle class with the middle class increasing with the disposable income increasing of people, यह पेट का अभी काफी ज़्यादा ही demand हो रहा है पेट घर में पेट रखने के लिए और उसकी वज़े से पेट प्रोड़क्स की भी demand काफी बढ़ रही है तो हमें लगता है कि तीन चार साल में यह पेट डिविजिन हमारा काफी बड़ा हो जाएगा और internal competition में ही आ जाएगा हमारे poultry और large animal division के साथ तो prospect was strong है और India में अभी शुरुआत है बड़ आप capture on कर रहे है by a first mover advantage in many ways और यह growth अच्छी यहां पर होने की उमीद है सर्थ कुछ अंदाज़ा है सर्थ in terms of revenue potential जो आप देखते हैं शुरुआती और उसके बाद over a period of time क्या studies कहते है किस तरीकी का growth यहां पर दिख सकता है if you can quantify exactly quantification तो तोड़े tough है इस time पर क्योंकि हमने अभी ही शुरुआत की है हमने हमारे forecast बनाया है सब कुछ बनाया है next year हम देख रहे हैं कि हमारा कुछ around 15 से 20 करोड का turnover हो और उसके बाद हम देखेंगे कि किस product में किस category in pet में हम और करें हाला कि हम vaccines में हमारा सबसे बड़ा specialization vaccines में है आज की date में हमने pet के सिर्फ health products launch किये है अगर एक लेड़ साल के बाद हम vaccines भी launch करेंगे तो अभी यह इसका growth trajectory हम एक साल के बाद पूरा हम study करेंगे आज की date में इतना इससे ज़्यादा forecast देना हमारे लिए भी थोड़ा easy नहीं है okay fair enough sir but आपने internal targets बनाए है clearly वो आप meet करेंगे उसके बाद ही I'm sure उस पर बात करना चाहेंगे but projections definitely आपर अच्छे दिख रहे हैं जैसा आप समझा रहे हमें company के margins and I believe of course जो हमने पिछले समय से कुछ commodity prices inflationary pressures देखे उसके वज़े से margins पर असर जरूर पड़ा है कैसे देख रहे हैं sir margins का picture over the period of time let's say by the end of this year किस तरीकी के margins हमें expect कर सकते हैं और जो pressures अभी हाएं उनको mitigate कैसे करेंगे क्या कुछ price hikes are in the offing sir अब देखिये हमारे company जैसे मैंने अभी कहा आपके अगले सवाल में we are specialized in vaccines vaccines margin health products से काफी ज़्यादा है लेकिन हम अब पूरा हमारा portfolio diversify कर रहे हैं अगर आप worldwide market देखे vaccines all health products में health product की market बहुत बड़ी है vaccines है जब हम ये पूरा हम shift कर रहे है shift हाला कि ऐसे नहीं कि हम vaccines छोड़कर health products में आ रहे हैं हम अभी health products को भी importance दे रहे हैं और वो भी division बड़ा रहे हैं क्योंकि overall अगर grow होना है हमें sales में बड़ी छलांग लगानी है तो हमें health products के उपर भी focus करना पड़ेगा health products में margins कम है vaccines से अभी जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे देखिए हम health product पे हम definitely focus करेंगे जिसकी वजह से हमारी top line काफी हद तक अच्छे percentage में उच्छाल होकर आगे बढ़ेगा लेकिन अगर profit margin हम देखेंगे yes थोड़ा बहुत को कम होगा ही जब focus health products पे होगा but on the flip side जब देखेंगे अभी lumpy skin disease है goat box vaccine है PPR vaccine है ये भी दूसरे vaccines आ रहे हैं तो हमारा ऐसा मानना है कि over a period of time we will last हमारा financial year में margins कम था लेकिन हमको लगता है कि by end of this year we should be back to earnings जो हमारे पुराने अच्छे margins है हम आ जाएंगे क्योंके भी vaccines की काफी अच्छे demand है और आगे जाके हम दोनों balance करेंगे और हम health products में भी देखेंगे थोड़ा बहुत हम price increase करेंगे और आज की date में जब ये हमारा division बढ़ रहा है हमने काफी logo marketing में लिये हुए है ये सब का अभी result आना है एक साल, चे महीने एक साल में उनकी भी productivity बढ़ेगी ये सब देखकर हमारा margins definitely बढ़ जाएंगे आगे जाके और हमें ये है कि हमारे original margins we will be able to keep them intact okay, तो जो margins आप पहले अचीव करते थे, वो आप रिटेन कर लेंगे by the end of the year, sir ये timeline ठीक होगा कहना? yes, what you say is right by the end of the year हाला कि अभी पहले health products का सिल बढ़ जाठा हुआ था अभी vaccines का भी अभी सिल जादा है तो हम, we will gain the bottom line okay, sure, so bottom line यहाँ पर retain करने की बात आप कर रहे है sir, क्या अपडेट देंगे production timeline for producing drug substance जो भारत biotech COVID-19 vaccine, co-vaccine है sir, उस पर? हमारी जो facility है उसमें validation चल रहा है the whole area validation हाला कि DSN3 laboratory है तो उसमें validation activity को भी थोड़ा जादा time लगता है हमें यह ऐसा अनुमान है कि हम December महिने में हम first drug substance first batch हम दे देंगे भारत biotech को उनका वो co-vaccine vaccine के लिए यह आज की date में हमारा forecast है और we have decided our forecasted capacity है 70 lakh doses per month वो हिसाब से हमारा plant है यहाँ पर okay fair enough sir तो यह update है इस वक्त बहुत जल्दी इस पर काम जैसे आप कह रहे है चल रहा है it's work in progress sir African business ramp up किस तरह से जा रहा है sir if you can give us an update on that क्या current demand environment है poultry vaccines की African continent में जो हमारा plant है करीबन तीन-चार महीने पहले शुरू हो गया हमने वहाँ पे पांच vaccine औरी commercialize कर दिया है poultry vaccines हम यहाँ से export भी थोड़े बहुत कर रहे हैं धीरे-धीरे poultry vaccines भी वहाँ पे shift कर देंगे अभी market वहाँ पे pick up हो रहा है हमारा distribution network भी उदर हम बढ़ा रहे हैं एक distribution company जो टांजानिया में थी थ्रिशुल एक्जिम करके उसमें भी Hester Biosciences ने 50% equity ले ली है ताकि हमारा distribution network और strongly वहाँ पर बढ़े तो यह सब हम distribution की तरफ बढ़ रहे हैं और दीरे-दीरे एफरिका में यह है कि आज तक कोई जो African diseases है उनके सामने कोई vaccines बनाए ही नहीं है हम first time बनाने जा रहे हैं और जो poultry vaccines है वो यहां से हम आज की date में export कर रहे हैं दो हमने वहाँ पर शुरू कर दिये हैं और अभी वहाँ पर अभी भी availability बहुत कम थी अभी धीरे-धीरे हम push कर रहे हैं हर एक गाउ में हर एक district वहाँ पर पहले टांजानिया में फिर हम जाएंगे Kenya और दूसरी country में अभी हम network बना रहे हैं और हमें लग रहा है कि तीन या छे महिने में हम at least टांजानिया में पूरा हम cover कर देंगे और उसके बाद हम बाहर के market को हम address करेंगी हला कि आज की date में geopolitical situation की वजह से जो देश पहले उन्होंने कुछ forecast थिया था government tendering के लिए तो वो सब थोड़ा slow है वो भी हमारा आज की date में एक हमें balance करना है कि private market हम कितना बढ़ा है government tender कितना होगा तो यह सब आगे पीछे और यह सब चीजे हो रहा है एफरिका तो margins company के end of the year तक intact हो जाएंगे जो पहले होते थे और business prospect भी strong दिख रहे है expansion भी on track है sir आप से मैं यह जाना चाहूंगे कितनी additional sales आप expect कर रहे है because हमने अभी especially in this quarter recent outbreak जो हुई है lumpy skin disease की उसकी वज़े से lumpy skin disease अभी काफी हद तक इंडिया में कई राजियों में फैला हुआ है और हम हमारा vaccine production lumpy skin disease हाला कि goat box vaccine है वो आज की date में use कर रहे हैं lumpy skin disease के लिए हमने ramp up कर दिया है 70% हमारा जो production है हमने पूरा lumpy skin disease vaccine के उपर shift कर दिया है और हम ये quarter में काफी से lumpy skin disease का हमारे होगा और fortunately ऐसा भी है कि जो हमारे दूसरे vaccines है सेल कुछ बाकी का impact नहीं हुआ है क्यूंकि हमारे पास stock थे stock था दूसरे vaccines का लेकिन lumpy skin disease हमें बहुत bright लग रहा है ये quarter और अगले quarter में Okay, fair enough Sir, इस वाफ अगर मैं आपसे जाना चाहूं vaccines को लेकर कितनी vaccines pipeline में हैं और आपने कोई और new filings की हैं of late which you should tell us At the moment we are working on classical swine fever vaccine और एक Brussela vaccine next generation Brussela vaccine है जो कि हमने Government of India दोनों technology हमने Government of India से ही ली है ये दो vaccine पे आज की date पे हम काम कर रहे हैं तीसरा poultry में आपने शायद news में पढ़ा होगा करीबन एक महीने या तीन हफते या एक महीने पहले low pathogen avian influenza vaccine बनाने की पर्मिशन सरकार ने दी है poultry vaccine manufacturer को तो ये तीन जो है उसके उपर हमारा focus आज की date में है ओके तो ये तीन vaccines पर focus है कमपनी का बहुत बहुत शुक्री है Mr. Gandhi हम से जुडने के लिए और हमें बताने के लिए किस तरीके का business इस वक्त है और आगी क्या prospects और outlook लग रहा है कमपनी का तो ये थे ऐसे बायो साइंसे की management हम से बाचीत करते हुए वल इस note पर corporate army इतना ही लेकिन आप कही मत जाएए क्योंकि खबरों का सिलसेर रहेगा जारी बने रही हमारे साथ करण कर्का करता करते हुए शु करते हैं कर हैं अब्सक्तいやप लेता है झाल झाल